ये हैं मनीष भाई जिन्होंने Ayodhya Cantt-Barabanki सेक्शन पर पड़ने वाले बड़ा गांव रेलवे स्टेशन से रेल इलेक्ट्रिफिकेशन का वीडियो बनाकर हमें भेजा। मनीष भाई बहुत बहुत शुक्रिया आपका, thank you so much मेरे भाई, एक अच्छा सा प्यारा सा वीडियो बनाकर हमें भेजने के लिए।
ये देख लीजिए, फाउंडेशन डाल दिए गए हैं।
सामने देख सकते हैं फ्रेंड्स, मास्ट लगाने का काम यहाँ पर कर लिया गया है।
अब इसको केवल 90 डिग्री पे सेट करना बाकी है।
थोड़ा सा एक डबलिंग का अपडेट भी देंगे, दिखाएंगे कैसे स्टेशन के पीछे से डबल लाइन के लिए ट्रैक डाला जा रहा है।
और ये स्टेशन के पास में जो खंभे हैं उनको 90 डिग्री पर सेट भी कर लिया गया है और दो चार दिनों के अंदर इसको भी सेट कर दिया जाएगा।
हालांकि ट्रैक डालने की शुरुआत नहीं हुई है, रेल बेड बनाने का काम चल रहा है। यहाँ पर रॉ मटेरियल भी रखा हुआ है।
ये देख लीजिए, यहाँ फाउंडेशन में डालने के लिए खोद करते हुए हैं।
जिस दिशा में हम चल रहे हैं ये बाराबंकी की दिशा हो गई। तो बात यहीं चल रही थी रेल इलेक्ट्रिफिकेशन की। हम आप लोगों को स्टेशन से इस वजह से बड़ा गांव रेलवे स्टेशन से रेल इलेक्ट्रिफिकेशन का अपडेट दे रहे हैं क्योंकि रुदौली और बड़ा गांव रेलवे स्टेशन पर मास्ट लगाने का काम अब किया जा रहा है।
थोड़ा सा स्टेशन के अंदर रहेगी।
जबकि बाकी जगह का अगर बात करें कई स्टेशनों पर तो वहाँ पर वायरिंग भी कंप्लीट हो गई है, बूम भी लगा लिए गए हैं, ड्रॉप आर्म्स भी लगा लिए गए हैं। तो इस तरह से तेज़ रफ्तार से वहाँ पर काम हुआ, लेकिन यहाँ पर धीमी रफ्तार से काम हो रहा है।
ये देख लीजिए, यहाँ पर भी डाल दिए गए हैं।
तो यहाँ पर भी देखिएगा हम लोग स्टेशन की तरफ बढ़ रहे हैं। फिलहाल यहाँ पर यार्ड से हम लोग वीडियो बना रहे हैं। तो अभी यहाँ पर बूम लगाने का काम होगा 90 डिग्री के सेट होने के बाद, तो उसका भी अपडेट हम आप लोगों को देंगे।
यहाँ पर कुछ नए जंक्शन बॉक्स भी लगाए गए हैं, इसको भी पेंट करना बाकी है।
क्योंकि आपने देखा Ayodhya Cantt-Barabanki सेक्शन पर लगभग 65% के करीब में काम हो गया है वायरिंग समेत।
ये आगे वाला देख सकते हैं आप, इसको भी लगाए हैं, ये भी लगाया गया है। ये देख लीजिए यहाँ पर।
हालांकि अभी तक जो फाइनल टच देने का काम है वो शुरू नहीं हुआ है। फरवरी ख़त्म होने वाली है और चूँकि लगभग आप मान के चलिए अभी आज 25 फरवरी 2022 है और अभी भी जो 34 दिन है तो वो मार्च ख़त्म होने में बाकी है। तो इस तरह से आप ये मान के चल सकते हैं कि बाकी का बचा जो 35% सेक्शन है वो भी कंप्लीट कर लिया जाएगा। तो यहाँ पर देखिए डबल लाइन के लिए यहाँ पर जो स्लीपर हैं वो रखे हुए हैं ढेर सारे, और काफ़ी हद तक जो रेल बेड बनाने का काम है वो कर लिया गया है।
अब दूसरे साइड में भी देख लीजिए, यहाँ पर पेड़ों की कटाई बहुत जोरों शोरों से चल रही है। इससे पहले जब हमने वीडियो बनाया था तब इस साइड में पेड़ कटना शुरू नहीं हुए थे।
इसके अलावा स्टेशन पर ट्रैक्स की संख्या भी बढ़ाई जाएगी।
इधर देख लीजिए,
चूँकि मार्च 2022 टारगेट रखा गया है अयोध्या कैंट से बाराबंकी के बीच में रेल इलेक्ट्रिफिकेशन का, और जिस तरह से काम चल रहा है तो मुझे लगता है कि मार्च 2022 तक ये काम पूरा कर लिया जाएगा अयोध्या कैंट से बाराबंकी के बीच में।
ये सब मेटेरियल भी लग चुके हैं। बड़ा हुआ यार, सब है।
अगर आप 15 दिन इधर उधर भी रख लें तो 15 अप्रैल तक आसानी से मान के चल सकते हैं।
रेल बनाए करत है,
तो एक संभावना बन रही है कि अप्रैल के अंत में loco trial CRS speed trial हो सकता है, और अगर सीआरएस स्पीड ट्रायल नहीं होता तो आप मई के महीने भी मान सकते हैं।
रेल ला बनाए काम करे रे। इधर खंभे नाइन्टी डिग्री पर शिफ्ट किए गए हैं।
तो मई से ये उम्मीद बढ़ जाएगी कि आप किसी भी सेक्शन पर चले जाइए, ठीक है, फिर आपको इलेक्ट्रिक लोको से ही ट्रेनों का संचालन होते हुए मिलेगा, जहाँ तक मालगाड़ियों का भी। तो देख सकते हैं ये बड़ा गांव रेलवे स्टेशन का साइन बोर्ड है, लो लेवल का प्लेटफॉर्म है। और अभी हम आप लोगों को प्लेटफॉर्म के पीछे का हिस्सा भी दिखाएंगे। यहाँ पर देख सकते हैं, ये देखिए, तो प्लेटफॉर्म पर हम लोग आ जाते हैं। तो दो से ढाई महीने का और भी इंतज़ार है बस।
ये यहाँ पर भी सेक्टर डी के हैं।
लेकिन अभी तक जो साकेत एक्सप्रेस है एलटीटी अयोध्या कैंट, उसको इलेक्ट्रिक लोको के द्वारा संचालित नहीं किया गया, जबकि कई ट्रेनों को इलेक्ट्रिक लोको से संचालित कर दिया गया है।
जैसा कि आप आगे भी देख सकते हैं, खंभे टच किए गए हैं। साफ़ दिखाई नहीं दे रहा वीडियो में। थोड़ा हम अभी पास में लेके जाते हैं, दिखाते हैं।
और एक खबर हम आप लोगों को और भी देंगे अयोध्या कैंट सुल्तानपुर सेक्शन से संबंधित, वो अगले वीडियो में देंगे जब भी कभी हम अयोध्या कैंट से कोई अपडेट आप लोगों को देंगे।
नाइन्टी डिग्री पर शिफ्ट तो खंभे को काटा गया है।
तो चलिए फ्रेंड्स, अब प्लेटफॉर्म के पीछे जो दाएं दिशा का हिस्सा है वहाँ पर दिखाते हैं।
पहले इसकी ऊंचाई थी, की गई है।
यहाँ पर देखिएगा तो प्लेटफॉर्म नंबर एक के किनारे यहाँ से तो ये डबलिंग के लिए रेल ट्रैक तैयार किया जा रहा है।
बिजली लाइन लगा था
इसके पीछे से यहाँ से रेल लाइन निकाली जाएगी।
जैसा कि आप देख सकते हैं।
तो ये था एक अपडेट बड़ा गांव रेलवे स्टेशन से।
और इधर निर्माण के लिए
उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा।
ड्रेन बनाने का काम चल रहा है।
अगर आप लोग भी हमें वीडियो भेजना चाहें तो भेज सकते हैं।
यहाँ पर इकट्ठी की गई है।
मेरा व्हाट्सअप नंबर वीडियो के शुरुआत में दिया हुआ है, वहाँ से नंबर लेकर व्हाट्सएप या टेलीग्राम के माध्यम से वीडियो भेज सकते हैं। अगले वीडियो में मिलेंगे एक नई अपडेट, एक नई जानकारी के साथ। दुआओं में याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद, जय भारत।